Hi students, welcome in chemistry classes. मैं हूं Priyanka Jain और आप देख रहे हैं crash courses for class 11th and class 12th। मैं पहले आपको तीन क्रैश कोर्सेज दे चुकी हूं और अभी हम लोग देखने जा रहे हैं chapter number 3 of class 11th periodic table and trends in properties. ये वाला चैप्टर हम यहाँ देखेंगे। तो सबसे पहली बात आती है कि periodic table होती क्या है और इसकी ज़रूरत हमें क्यों पड़ी। देखिए यहाँ पर बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, आपने देखा है केमिस्ट्री में बहुत सारे एलिमेंट्स की डिस्कवरी हो चुकी है। तो जिस तरीके से जब आपके पास बहुत सारे कपड़े होते हैं तो उन्हें कबर्ड में रखने के लिए आपको उनके एक बेसिक अरेंजमेंट की ज़रूरत होती है, नहीं तो आपको कोई भी चीज़ ढूँढने में बहुत ही डिफिकल्टी होगी। इसलिए आपको उन्हें एक डेफिनेट पैटर्न में अरेंज करना पड़ता है जिससे आपको सेम कैटेगरी के क्लॉथ्स जो हैं वो सेम जगह पर मिल सकें। ठीक उसी तरीके से आपकी बुक्स जो सेल्फ से लगी होती है उन्हें भी आपको एक कैटेगरीज वाइज डिफाइन करना पड़ता है। सिमिलरली यहाँ पर एलिमेंट्स जो हैं अब तक 118 एलिमेंट्स की डिस्कवरी हो चुकी है। तो इन सारे एलिमेंट्स को उनकी प्रॉपर्टीज़ के आधार पर अरेंज करना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि जो एक तरीके की प्रॉपर्टीज़ के एलिमेंट्स हैं उन्हें एक जगह पर ग्रुप किया जा सके। तो यही जो है बेसिकली periodic table में होता है। क्या होता है? Arrangement of all known elements according to their properties in such a way that the element with the similar properties can be grouped in the form of a table that is called a periodic table. मतलब जो एक तरीके के एलिमेंट्स हैं उनको एक जगह पर ग्रुप करना उनकी सिमिलर प्रॉपर्टीज के आधार पर, इस तरीके से कि हमें जो है एक तरीके के एलिमेंट्स एक तरीके से मिल सके और उनकी पीरियड, उनकी जो प्रॉपर्टीज है उनमें एक पीरियोडिक डिफरेंस देखने को मिले, इसे हम क्या कहते हैं? Periodic table कहते हैं। तो सबसे पहले डिस्कवरी कहाँ से स्टार्ट होती है? लेवोइसर जो सबसे पहले साइंटिस्ट थे उन्होंने 1800 में सबसे पहले एक periodic table बनाई। तब तक 31 एलिमेंट्स की डिस्कवरी हो चुकी थी और उन्होंने इन एलिमेंट्स को मेटल और नॉन मेटल्स के आधार पर डिफाइन किया। उसके बाद कई सारे साइंटिस्ट आए और उन्होंने अलग-अलग तरीके से periodic table बनाई, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है मेंडलीव। मेंडलीव ने 1869 में एक periodic table बनाई जिसमें उन्होंने 63, तब तक 63 एलिमेंट्स की डिस्कवरी हो चुकी थी। तो उन्होंने इन 63 एलिमेंट्स को उनके एटॉमिक मासेस के आधार पर, उनके एटॉमिक मासेस के आधार पर कैटेगराइज किया। तो उसके आधार पर उन्होंने क्या करा, 8 ग्रुप्स बनाए और 7 पीरियड्स बनाए। इसमें एलिमेंट्स को अरेंज किया इस तरीके से कि वो अपने एटॉमिक मासेस के बढ़ते हुए क्रम में अरेंज्ड थे। और फिर उन्होंने पाया कि एलिमेंट्स की जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो जैसे जैसे एटॉमिक मास बढ़ता है तो एक रेगुलर इंटरवल के बाद वो जो एटॉमिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो रेगुलर इंटरवल के बाद रिपीट होने लगती हैं। इसे हमने क्या कहा? Periodicity. ओके, तो जो सबसे पहली वेल डिफाइंड periodic table थी वो मेंडलीफ के द्वारा दी गई थी 1869 में, इसीलिए इन्हें father of the periodic table भी कहा जाता है।
अब इनकी हुई बनाई हुई periodic table में कुछ लिमिटेशंस थे। सबसे पहले लिमिटेशन क्या था, ये पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन के बारे में डिफाइन नहीं कर पाए थे। ओके, दूसरी बात पोजीशन ऑफ आइसोटोप्स। इसके बाद आइसोटोप्स की डिस्कवरी हुई। आइसोटोप्स क्या थे, एक ही एलिमेंट के स्ट्रक्चर्स थे जिनके एटॉमिक मासेस डिफरेंट थे। एक ही एलिमेंट है पर डिफरेंट डिफरेंट एटॉमिक मासेस हैं, एटॉमिक नंबर सेम है। इनकी पोजीशन क्या हो periodic table में, इसको मेंडलीफ डिफाइन नहीं कर पाए। एक ही तरीके के एलिमेंट्स को अलग-अलग ग्रुप्स में रखा गया था और जो अलग-अलग टाइप के एलिमेंट्स थे उन्हें सेम ग्रुप में रखा गया था। ठीक है, ये पॉइंट हो गया, ये भी पॉइंट हो गया। और इसके बाद क्या था, लैंथेनाइड्स और एक्टिनाइड्स, इनकी पोजीशन को भी मेंडलीफ डिफाइन नहीं कर पाए थे। तो इसके बाद आई मॉडर्न periodic table. तो अब हम आते हैं मॉडर्न periodic table पर। मॉडर्न periodic table जो है मूसले के द्वारा दी गई थी। उन्होंने क्या किया, एलिमेंट से होके एक्सरेज पास की और इसकी फ्रीक्वेंसी चेक की। तो उन्होंने क्या पाया, जो फ्रीक्वेंसी का रूट था, फ्रीक्वेंसी का रूट था वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था किसके, जेड के। जेड क्या होता है, एटॉमिक नंबर। तो इससे उन्होंने क्या डिफाइन किया कि जो एलिमेंट्स होते हैं उनकी एटॉमिक नंबर जो है वो मेन प्रॉपर्टी है, और जो इनकी केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज होती हैं किसी भी एलिमेंट की, वो पीरियोडिक फंक्शन होता है उनके एटॉमिक नंबर का, ना कि एटॉमिक मास का। तो जो मूसले थे उन्होंने एलिमेंट्स को उनके एटॉमिक नंबर के आधार पर डिफाइन किया, एटॉमिक नंबर के बढ़ते हुए क्रम में रखा और एक टेबल बनाई जिसको हम मॉडर्न periodic table कहते हैं। तो आइए हम हम लोग देखते हैं मॉडर्न periodic table किस टाइप की है। तो देखिए ये जो है ये मॉडर्न periodic table है। यहाँ पर इस periodic table में इसे लॉन्ग फॉर्म या present form of the modern periodic table कहते हैं। यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं one two three four five six seven, seven यहाँ पर रोज हैं। ओके, ये जो हॉरिजॉन्टल रोज है जो आप ये देख रहे हैं, ये इस तरीके से ये जो हॉरिजॉन्टल रोज हैं इन्हें हम क्या कहते हैं, पीरियड्स कहते हैं। तो यहाँ पर सेवन पीरियड्स हैं और यहाँ पर जो है एटीन इस तरीके से वर्टिकल कॉलम्स हैं। ये जो है वर्टिकल कॉलम्स हैं, इन्हें हम क्या कहते हैं, ग्रुप्स। इन्हें हम कहेंगे ग्रुप्स। तो एक मॉडर्न periodic table में 18 ग्रुप्स हैं और 7 पीरियड्स होते हैं। अब इन पीरियड्स में से देखिए आप, फर्स्ट जो पीरियड है ये सबसे छोटा पीरियड है, इसे शॉर्टेस्ट पीरियड कहते हैं। यहाँ पर सिर्फ दो एलिमेंट्स है, एक तो है हाइड्रोजन और दूसरा है हीलियम। ये शॉर्टेस्ट पीरियड है। दूसरे पीरियड में आठ एलिमेंट्स हैं और तीसरे पीरियड में भी आप देख सकते हैं N A M G A L S I P S C L I R, eight elements हैं। तो जो सेकेंड और थर्ड पीरियड है इन्हें हम कहते हैं शॉर्ट पीरियड। यहाँ पर कुल एट एलिमेंट्स प्रेजेंट हैं। फर्स्ट पीरियड में दो एलिमेंट्स प्रेजेंट हैं और जो इस पीरियड में भी एट एलिमेंट्स प्रेजेंट हैं। और फोर्थ और फिफ्थ पीरियड्स, यहाँ पर इन्हें लॉन्ग पीरियड्स कहते हैं। यहाँ पर टोटल एटीन एलिमेंट्स प्रेजेंट हैं। ओके, और जो सिक्स्थ और सेवन पीरियड्स हैं इन्हें लॉन्गेस्ट कहते हैं क्योंकि यहाँ पर थर्टी टू एलिमेंट्स प्रेजेंट हैं। इन थर्टी टू एलिमेंट्स में से कुछ एलिमेंट्स अलग टेबल के रूप में यहाँ पर लिखे गए हैं।
तो ये जो सीरीज़ है, इस सीरीज़ को हम कहते हैं लेंथेनाइट सीरीज़ और इसे कहते हैं हम एक्टिनाइट सीरीज़। इसके बारे में हम लोग बाद में डिस्कस करते हैं। तो पहले यहाँ पर देखते हैं जो IUPAC नोमेनक्लेचर है उसके अनुसार इस ग्रुप्स को first, second, third, fourth, fifth, sixth, seven इस प्रकार से टोटल 18 ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है। और जो मूसले ने पहले किया था उसमें उन्होंने कहा था कि ये जो ग्रुप है ये फर्स्ट ए है, ये सेकंड ए है, यहाँ पर कहा था थर्ड ए, ये फोर्थ ए, ये फिफ्थ ए, सिक्स्थ ए और ये सेवन्थ ए और ये एट्थ ग्रुप था। ओके, ये मूसले के अनुसार था। और यहाँ पर जो थे ये बी ग्रुप थे, यहाँ पर ये थर्ड बी ग्रुप था, फिर फोर्थ बी, इस तरीके से यहाँ तक आप आ जाएंगे fifth B, sixth B, seventh B. Okay, और फिर ये एट्थ ग्रुप था, एट्थ ग्रुप जो, जो है वो तीन ग्रुप्स में डिवाइडेड था, सब डिवाइडेड था। ओके, फिर ये फर्स्ट बी था और ये सेकंड बी, इस तरीके से यहाँ पर रखे गए थे ग्रुप्स। लेकिन IUPAC नोमेनक्लेचर के अनुसार इन्हें 18 ग्रुप्स में ओवरऑल डिवाइड किया गया। ओके, अब देखिए जो किसी भी पीरियड का नंबर है वो उसके आउटर मोस्ट सेल के नंबर को डिफाइन करता है। जैसे कि यहाँ पर जो फर्स्ट सेल है ये फर्स्ट पीरियड है, फर्स्ट पीरियड मतलब एन की वैल्यू यहाँ पर 1 होगी, यहाँ पर एन की वैल्यू 2 होगी, यहाँ पर एन की वैल्यू 3 होगी। मतलब जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो फर्स्ट नंबर के शेल में जा रहे हैं या सेकंड शेल में जा रहे हैं या थर्ड शेल में जा रहे हैं या फोर्थ शेल में जा रहे हैं, फिफ्थ में, सिक्स्थ में, सेवेंथ में, इस तरीके से। ओके, अभी ग्रुप्स हैं, ग्रुप्स का जो नंबर है वो ये डिसाइड करता है कि यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं। जैसे कि ये फर्स्ट ए ग्रुप है, फर्स्ट ए और सेकंड ए ग्रुप्स, इनमें जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो एस ऑर्बिटल में जाते हैं, इसलिए इन्हें एस ब्लॉक एलिमेंट्स भी कहते हैं। जो फर्स्ट ए और सेकंड ए के एलिमेंट्स हैं उन्हें एस ब्लॉक एलिमेंट्स कहते हैं। यहाँ पर जो ये एलिमेंट्स हैं इन्हें पी ब्लॉक एलिमेंट्स कहते हैं। और जो ये एट्थ ग्रुप है, यहाँ भी इलेक्ट्रॉन्स किस में जा रहा है, पी ब्लॉक में जा रहा है। ये टोटल 6 हैं, लेकिन यहाँ पर ये कंप्लीटली फिल्ड हो चुका है, शेल जो है इस क्लास में कंप्लीटली फिल हो चुका है, इसलिए इन्हें इनर्ट शेल भी कहते हैं, इनर्ट एलिमेंट्स कहलाते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है outer shell configuration completely fill हो चुका है, तो इसलिए ये नोबल गैसेस भी कहलाती हैं या फिर इनर्ट गैसेस कहलाती हैं। ओके, अभी जो बचे हुए एलिमेंट्स हैं यहाँ पर ये सारे, ये क्या कहलाते हैं, ये ट्रांजिशन एलिमेंट्स कहलाते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो किस में जा रहे हैं, ये डी ऑर्बिटल में जा रहे हैं, inner D orbital, N minus one D sub shell में जा रहे हैं इलेक्ट्रॉन्स। अब देखिए हम आ जाते हैं ये नीचे वाले दो कैटेगरीज पर, जो हमने आपको बताई थी लेंथेनाइड और एक्टिनाइड कैटेगरीज। यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स जो हैं ये फोर एफ में एंट्री कर रहे हैं और यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये फाइव एफ में एंट्री कर रहे हैं। तो जो फोर एफ वाला होता है वो क्या कहलाता है, लेंथेनाइड सीरीज, और जो फिफ्थ एफ वाली है वो एक्टिनाइड सीरीज कहलाती है। और जो ये फोर एफ है ये एन माइनस टू होता है, इसलिए इन्हें इनर ट्रांजिशन सीरीज भी कहते हैं। ओके, ये सारी चीज़ें क्लियर हैं। अभी यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें और हैं जो ये एलिमेंट्स हैं, यहाँ पर देखिए इस सीरीज के C U A G A U, ये वाली सीरीज जो है ये कॉइनेज मेटल्स भी कहलाती हैं।
इन्हें कॉइनेज मेटल्स भी कहते हैं। यहाँ पर जो ये सेवेंथ ए के एलिमेंट्स हैं, इन्हें हम हेलोजन्स के नाम से जानते हैं। ठीक है, अभी यहाँ पर जो फर्स्ट ए है, इस फर्स्ट ए के एलिमेंट्स जो हैं हाइड्रोजन को छोड़ के बाकी सारे मेटल्स एल्कलाई मेटल्स कहलाते हैं। ओके, और ये जो आप देख रहे हैं ये वाली सीरीज सेकेंड ए, इसे हम क्या कहते हैं? एल्कलाइन अर्थ मेटल्स कहते हैं। तो यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। आई होप आपको सारी periodic table क्लियर होगी। अभी हम बढ़ते हैं periodic trends की तरफ। तो periodic trends क्या होते हैं? Periodic trends मतलब regular gradation in properties from top to bottom in a group और from left to right in a period is called the periodicity in properties. मतलब जब भी हम किसी भी पीरियड में राइट साइड की तरफ बढ़ रहे हैं या किसी भी ग्रुप में टॉप से बॉटम की तरफ जा रहे हैं, तो हमें जो प्रॉपर्टीज में एक ग्रेडेशन दिखाई देता है। प्रॉपर्टीज एक रेगुलर इंटरवल से चेंज होती हैं, या तो वो क्रम से बढ़ रही है या क्रम से घट रही है। इस रेगुलर डिक्रीजमेंट को और इंक्रीमेंट को हम क्या कहते हैं? Periodicity कहते हैं। Periodicity को पढ़ने से पहले सबसे पहले हमें एक इंपॉर्टेंट चीज जाननी चाहिए, screening effect. Screening effect और इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या होता है। देखिए, हम जानते हैं ये है न्यूक्लियस, ओके, और इसके चारों ओर क्या है? इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं। जो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं वो क्या हो रहे होते हैं? यहाँ पर एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम कर रहा होता है, न्यूक्लियस की तरफ ये अट्रैक्ट हो रहे होते हैं। लेकिन यहाँ पर कई सारे शेल्स प्रेजेंट होते हैं, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं, ओके। तो जो ये आउटर मोस्ट शेल का इलेक्ट्रॉन है यहाँ पर जो प्रेजेंट है, इसके द्वारा जो अट्रैक्टिव फोर्स फील की जा रही है वो क्या इसके बराबर होगी या इसके बराबर होगी? क्या ऐसा हो सकता है? नहीं, ऐसा नहीं होता है। मान लीजिए आपके क्लास में कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पर बैठे हैं, यहाँ टीचर पढ़ा रहा है, यहाँ स्टूडेंट्स बैठे हैं, यहाँ बैठे हैं, यहाँ बैठे हैं। तो जो ये लास्ट वाला स्टूडेंट है, इसको जो टीचर पढ़ा रहा है उसको कितना समझ में आएगा और यहाँ कितना समझ में आएगा? क्योंकि ये जो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है या ये जो स्टूडेंट्स प्रेजेंट है, ये क्या करेंगे? शील्ड की तरह काम कर रहे हैं। ये जो है इसके तरफ जो अट्रैक्शन है न्यूक्लियस का, इसको कम कर देते हैं, यानी ये शील्ड की तरह काम कर रहे हैं या स्क्रीन की तरह काम कर रहे हैं। इसलिए जो न्यूक्लियर चार्ज इस इलेक्ट्रॉन के द्वारा एक्सपीरियंस करा जा रहा है वो कुछ कम हो जाता है। इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, जो न्यूक्लियर चार्ज इस इलेक्ट्रॉन के द्वारा फील किया जा रहा है इसे हम जेड इफेक्टिव कहते हैं। और जो जेड इफेक्टिव होता है ये एक्चुअली में जेड माइनस सिग्मा के बराबर होता है। ये जो screening constant है इसको अगर हम जेड से माइनस कर दें तो हमें क्या मिल जाता है, जेड इफेक्टिव मिल जाता है। तो ये चीज़ बेसिक अंडरस्टैंडिंग की है, ये आपको पता होनी चाहिए, तभी आप periodic trends को समझ सकते हैं। तो इसके लिए सबसे बड़ी पॉइंट क्या है, जितना ज़्यादा नंबर ऑफ इनर इलेक्ट्रॉन्स होगा उतना ज़्यादा ही screening effect होगा। दूसरी बात, screening effect जो है वो एस ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं उनके लिए सबसे ज़्यादा होता है, फिर पी के लिए होता है, फिर डी के लिए और एफ के लिए उसके बाद होता है। इसे हम और क्या कह सकते हैं, इसे हम कहते हैं पेनिट्रेटिंग इफेक्ट भी कहते हैं, penetrating effect of the orbitals. Okay, तो ये इफेक्ट जो है वो एस के लिए सबसे ज़्यादा होता है, फिर पी के लिए होता है, फिर डी के लिए होता है और फिर एफ के लिए होता है।
अभी देखिए जेड इफेक्टिव जो होता है वो पॉजिटिव चार्ज के तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और नेगेटिव चार्ज के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। मतलब जितना ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज होगा उतना ज़्यादा जेड इफेक्टिव होगा, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज जब यहाँ पर न्यूक्लियस के पास पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा होगा तो इलेक्ट्रॉन्स जो है वो अट्रैक्शन को ज़्यादा महसूस करेंगे। अगर ये चार्ज कम होगा तो जो अट्रैक्टिव फोर्स है वो कम हो जाएगा। और एक बात इंपॉर्टेंट, periodic trends, अगर हम जनरल ट्रेंड देखते हैं तो क्या होता है, जब भी हम किसी भी पीरियड में लेफ्ट टू राइट जाते हैं, इस डायरेक्शन में जाते हैं, तो जेड इफेक्टिव इंक्रीज होता है। क्यों क्यों इंक्रीज होता है? क्योंकि रेगुलर इंटरवल पर यहाँ पर number of protons, atomic number बढ़ रहा है, एटॉमिक नंबर यहाँ पर बढ़ रहा है तो जो न्यूक्लियर चार्ज है वो बढ़ रहा है। शेल्स का नंबर उतना का उतना ही है, अगर तीन शेल्स हैं तो तीन शेल्स ही प्रेजेंट है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स का नंबर बढ़ता जा रहा है, यहाँ पर प्रोटॉन्स का नंबर बढ़ रहा है, तो जो ये अट्रैक्टिव फोर्स है ये क्या हो रही है, ये बढ़ रही है। इसलिए जेड इफेक्टिव जब भी हम पीरियड में लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो वो बढ़ता है। और जब हम किसी भी ग्रुप में टॉप टू बॉटम जा रहे हैं तो क्या होता है, जेड इफेक्टिव घटता है। क्यों घटता है? क्योंकि यहाँ पर देखिए चार्ज ये इतना है, लेकिन यहाँ पर नंबर ऑफ शेल्स बढ़ रहा है। पहले एक शेल था, फिर दो शेल था, इलेक्ट्रॉन्स दूर हो गए, तीसरा शेल हुआ, फिर चौथा शेल हुआ। जो इसके द्वारा फील किया जा रहा है अट्रैक्टिव फोर्स वो इसमें कम होगा, इससे भी कम इसके लिए होगा। तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं वो कम अट्रैक्टिव फोर्स शो करेंगे बजाय यहाँ के इलेक्ट्रॉन्स के, तो इसलिए जेड इफेक्टिव जो है वो डिक्रीज हो जाता है। इसको आप कुछ एग्जाम्पल्स की मदद से समझ सकते हैं। देखिए मान लीजिए आपको दिया है एन प्लस एन और एन माइनस, तो कहाँ पर जेड इफेक्टिव ज़्यादा होगा? मैंने आपको बताया था जहाँ पर पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा है वहाँ पर जेड इफेक्टिव ज़्यादा होगा, तो इसके केस में ज़्यादा होगा, और निगेटिव चार्ज है तो वो और कम हो जाएगा। तो ये ऑर्डर होगा। अगर आप आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज ले रहे हैं, मान लीजिए आपने ली N minus three, O minus two, F minus, N A plus and M G plus two, सभी सेम पीरियड में है, ठीक है ना, आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज है क्योंकि सब में इलेक्ट्रॉन्स का नंबर सेम है। पर देखिए यहाँ पर जो है निगेटिव चार्ज सबसे ज़्यादा है और यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज सबसे ज़्यादा है। निगेटिव चार्ज कम हो रहा है, पॉजिटिव चार्ज बढ़ रहा है, तो यहाँ पर जेड इफेक्टिव सबसे कम होगा, इससे ज़्यादा इसमें होगा, फिर इसमें होगा और फिर इसमें होगा। ये होगा इसका करेक्ट ऑर्डर। ओके, चलिए अब देखते हैं सबसे पहला जो periodic trends हमें पढ़ना है वो किसके बारे में है। जो सबसे पहली प्रॉपर्टी है एटॉमिक रेडियस। सबसे इंपॉर्टेंट सबसे इंपॉर्टेंट दो प्रॉपर्टीज हैं, आपको ध्यान देना है, एटॉमिक रेडियस और आयनाइजेशन पोटेंशियल। ये दोनों आपको बहुत ही अच्छे से पढ़ लेनी है। एटॉमिक रेडियस को सबसे पहले देखते हैं, एटॉमिक रेडियस होती क्या है। देखिए एटॉमिक रेडियस बेसिकली क्या होती है, जो यहाँ पर न्यूक्लियस है, इस न्यूक्लियस से जो लास्ट इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है वहाँ तक की जो डिस्टेंस है उसे हम क्या कह रहे हैं, एटॉमिक रेडियस कह रहे हैं। पर बेसिकली इसको हम डिफाइन नहीं कर सकते हैं और इसको हम मेजर भी नहीं कर सकते हैं, तो इसलिए हम क्या लेते हैं, half of the internuclear distance between two atoms in a homoatomic molecule.
that is called atomic radius. मतलब अभी हम होमो एटॉमिक मॉलिक्यूल ले रहे हैं। मान लीजिए ये भी हाइड्रोजन है और ये भी हाइड्रोजन है, दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, एक एच टू मॉलिक्यूल हमने लिया है। तो इसमें जो इस न्यूक्लियस से इस न्यूक्लियस के बीच का डिस्टेंस है, ये जो डिस्टेंस है इसका अगर हम हाफ कर दें, मतलब D H H divided by two, इसको हम क्या कहेंगे, रेडियस कहेंगे एच टू की। ओके, दिस हाइड्रोजन की रेडियस कहेंगे। ओके, इस डिस्टेंस को। अब देखिए रेडियस जो है वो कई टाइप की हो सकती है। सबसे पहले हम देखते हैं कोवेलेंट रेडियस। कोवेलेंट रेडियस मतलब कोवेलेंटली बॉन्डेड जो मॉलिक्यूल्स हैं। कोवेलेंट बॉन्ड कैसे बन रहा है, दो ऑर्बिटल्स की इस तरीके से ओवरलैपिंग के द्वारा बन रहा है। तो इसके केस में जो कोवेलेंस रेडियस होती है वो सबसे कम होती है, मिनिमम होती है। इससे ज़्यादा होती है मेटेलिक रेडियस और इससे ज़्यादा होती है वॉन्डर वॉल्स रेडियस। ये आपको ध्यान देना है कि कोवेलेंट रेडियस जो है वो सबसे कम होती है। तो जो कोवेलेंटेड बॉन्डेड मॉलिक्यूल्स होते हैं, जैसे कि एच टू मॉलिक्यूल ही है, इसके केस में जो भी डिस्टेंस होता है दो मॉलिक्यूल्स के न्यूक्लियस के बीच में जो डिस्टेंस है उसका हाफ कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, कोवेलेंट रेडियस मिल जाएगी। मतलब अगर हमें किसी मॉलिक्यूल की आर ए फाइंड आउट करनी है तो हमें उसके दो एटम्स को इस तरीके से जुड़े हुए हैं जो कोवेलेंटली बॉन्ड के द्वारा, उनका हाफ कर देंगे अगर डिस्टेंस का, तो इससे हमें क्या मिल जाएगी, आर ए मिल जाएगी। ओके, दूसरी होती है मेटेलिक रेडियस। मेटेलिक रेडियस जो मेटेलिक एटम्स होते हैं, मेटल्स में जो एटम्स होते हैं उन वो आपस में इस तरीके से कुछ जुड़े हुए होते हैं, तो इनके बीच का जो डिस्टेंस होता है इसका जो हाफ कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, मेटेलिक रेडियस मिल जाएगा। सिमिलरली वॉन्डर वॉल्स रेडियस किसके केस में देखने को मिलेगी आपको, नोबल गैसेस। नोबल गैसेस में जो एटम्स होते हैं वो वॉन्डर वॉल फोर्सेस के द्वारा आपस में जुड़े हुए होते हैं और इनके बीच का जो डिस्टेंस होता है टू एटम्स के बीच का, इसका हाफ कर देंगे तो हमें वॉन्डर वॉल्स रेडियस मिल जाएगी। तो वॉन्डर वॉल्स रेडियस सबसे ज़्यादा होती है, फिर मेटेलिक रेडियस होती है और सबसे कम क्या होती है, कोवेलेंट रेडियस होती है। अभी हम चौथे इंपॉर्टेंट टाइप पर आते हैं, आयनिक रेडियस। देखिए आयनिक रेडियस दो टाइप की हो सकती है, कैटायनिक रेडियस और एनायनिक रेडियस। कैटायनिक रेडियस मतलब जो कैटायंस के केस में प्रेजेंट है, जैसे कि हमने देखा एन ए प्लस या के प्लस, किसी भी कैटायन के केस में जो रेडियस प्रेजेंट होगी उसको हम क्या कहेंगे, कैटायनिक रेडियस कहेंगे। और कैटायनिक रेडियस जो है वो हमेशा ही न्यूट्रल मॉलिक्यूल के कम होती है। क्यों कम होती है? क्योंकि जेड इफेक्टिव बढ़ जाता है। जेड इफेक्टिव क्यों बढ़ जाएगा? यहाँ पर चार्ज बढ़ रहा है, चार्ज तो बढ़ रहा है लेकिन यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स की संख्या कम हो गई। शेल भी हो सकता है कम हो जाए, जैसे एन ए प्लस के केस में आप देखेंगे यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल गया, ये इलेक्ट्रॉन जब चला गया तो यहाँ पर बचे ना अल्टीमेटली इलेक्ट्रॉन्स कहाँ प्रेजेंट है, यहाँ। तो जो जेड इफेक्टिव है वो क्या हुआ, बढ़ गया। तो इसलिए जेड इफेक्टिव के बढ़ने से और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के डिक्रीज होने के कारण जो कैटायनिक रेडियस होती है वो हमेशा न्यूट्रल एटम से कम होती है। जैसे कि अभी मान लीजिए आपको दे दिया जाए पी बी प्लस टू दिया है और पी बी प्लस फोर दिया है, आपको यहाँ पर इन दोनों में बताना है कि किसकी कम है किसकी ज़्यादा है। हमेशा इसी तरीके के आपको प्रॉब्लम्स करने को मिलेंगे। तो देखिए यहाँ पर चार्ज ज़्यादा है तो इसकी रेडियस कम होगी और इसकी ज़्यादा होगी, इस तरीके से आपको साइन लगाना है। सिमिलरली अगर आपको दिया है देखिए मैग्नीज एम एन प्लस टू, ठीक है, एम एन प्लस थ्री दे दिया, यहाँ पर एम एन प्लस फोर, यहाँ M N plus seven. Okay, तो किसके केस में सबसे कम होगी? यहाँ पर सबसे ज़्यादा चार्ज है तो सबसे कम होगी। सेम एटम है लेकिन एक एक इलेक्ट्रॉन निकलता जा रहा है, तो क्या होगा, एटॉमिक रेडियस जो है वो आयनिक रेडियस कम होती जा रही है। सिमिलरली आप देखिए एनायनिक केस में क्या होगा, एनायनिक रेडियस मतलब अगर आप क्लोरीन माइनस की ले रहे हैं रेडियस, इसकी रेडियस हमेशा क्लोरीन की तुलना में ज़्यादा होगी। ओके, इस तरीके से होगी।
We can say anionic.
Anionic radius is always higher than the neutral atom. Okay, तो क्यों हो रहा है ऐसा? क्योंकि जेड इफेक्टिव जो है वो क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो है वो क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। ओके, अगर हम आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज लेते हैं, मान लीजिए हमने ली S minus two, C L minus, K plus and C A plus two, ये हम ले रहे हैं स्पीसीज। ओके, तो सबसे कम किसके केस में होगी, इसमें, फिर इसमें होगी और इसमें होगी। ओके, सिमिलरली अगर हम ले रहे हैं N minus three, O minus two, F minus, N A plus, M G plus two and A L plus three, तो आप खुद बता सकते हैं क्या होगा। यहाँ पर ऑर्डर कुछ इस तरीके से होगा, जितना ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज होगा उतनी ज़्यादा रेडियस कम होती जाएगी और जितना ज़्यादा नेगेटिव चार्ज होगा उतनी ज़्यादा रेडियस बढ़ जाएगी। ओके, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं, आप इसे देख लीजिए। एक और एग्जाम्पल दिखा रही हूँ, S minus two, C L minus, argon, K plus, C A plus two, तो यहाँ भी रेडियस का ऑर्डर क्या होगा, इस तरीके से होगा। ओके, तो अब देखते हैं जनरल ट्रेंड क्या होता है। जनरल ट्रेंड ये है कि जब भी हम किसी पीरियड में लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो एटॉमिक रेडियस डिक्रीज होती है। क्यों डिक्रीज होती है? क्योंकि जेड इफेक्टिव जो है वो बढ़ रहा है और नंबर ऑफ शेल्स जो है वो कांस्टेंट है। ओके, तो इसलिए एटॉमिक रेडियस जो है डिक्रीज होगा। लेकिन जब भी हम किसी ग्रुप में नीचे की तरफ जाते हैं तो क्या है, नंबर ऑफ शेल्स जो है वो बढ़ता जा रहा है। पहले वन है, फिर टू हुआ, फिर थ्री हुआ, फिर फोर हुआ, फिर फाइव हुआ, इस तरीके से जो साइज है वो क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, इसलिए एटॉमिक रेडियस जो है वो बढ़ रही है। ओके, अभी यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट एग्जांपल देखेंगे। अभी आप देखिए लिथियम है, बी ई है, बी, कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और एफ। ओके, इनके केस में क्या होगा, इसकी इससे ज़्यादा होगी। यहाँ पर ये देखिए आप, ऑक्सीजन, फिर नाइट्रोजन, फिर ये, फिर बोरोन, फिर बेरिलियम और फिर लिथियम। ओके, इस टाइप से रहेगी क्योंकि आप क्या कर रहे हैं, एक पीरियड में लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं तो एटॉमिक रेडियस कम हो रही है। अभी आप पीरियड, अभी आप ग्रुप में नीचे की तरफ जाते हैं तो क्या होता है, एल आई प्लस की सबसे कम होगी, इससे ज़्यादा होगी एन ए प्लस की, इससे ज़्यादा होगी के प्लस की, इससे ज़्यादा होगी आर बी प्लस की और इससे भी ज़्यादा होगी सी जी एम प्लस की। ओके, ये किस केस में है? गैसियस केस में है। पर एक बात ध्यान देने की आपको है, अगर हम इसका सॉल्यूशन ले रहे हैं, अगर हम इसे एक्वस स्टेट में ले रहे हैं तो ये जो रेशियो है ये रिवर्स हो जाएगा। मतलब लिथियम इन एक्वस स्टेट इसकी रेडियस सबसे ज़्यादा होगी, फिर Na plus की होगी, फिर K प्लस की होगी, फिर Rb plus की होगी और फिर सीजियम प्लस की होगी। क्यों ऐसा होगा? क्योंकि इसकी हाइड्रेशन एनर्जी सबसे ज़्यादा है लिथियम की, तो ये क्या होगा, हाइड्रेटेड होता जाएगा। जब ये हाइड्रेटेड होगा तो इसका साइज क्या होगा, बढ़ जाएगा इस तरीके से। तो इसका हाइड्रेशन सबसे ज़्यादा होगा, इसके बाद इसका होगा, फिर इसका होगा, फिर इसका होगा। जितना छोटा साइज है उतना ज़्यादा हाइड्रेशन होगा, और जब हाइड्रेशन ज़्यादा होगा तो इसका साइज ओबियसली बड़ा हो जाएगा। तो अगर आपको एक्वा सॉल्यूशन दिया है तो इसका साइज सबसे ज़्यादा होगा, अगर आपको गैसियस स्टेट दी है तो इसका साइज सबसे कम होगा। ये पॉइंट आपको हमेशा याद रखना है। ओके ओके, अब हम आते हैं दूसरे इंपॉर्टेंट पॉइंट पर जो कि है आयनाइजेशन पोटेंशियल या आयनाइजेशन एनर्जी। दो पॉइंट्स आपको याद रखने हैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक एटॉमिक रेडियस और एक आयनाइजेशन पोटेंशियल। इससे क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं, आपको ऑर्डर बेसिकली दिए ही जाते हैं। काफ़ी सारे मैंने ऑर्डर आपको करा दिए हैं, अभी आप देखिएगा आयनाइजेशन पोटेंशियल में भी मैं बहुत सारे ऑर्डर आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले समझिए आयनाइजेशन पोटेंशियल होता क्या है। Minimum amount of energy required to remove most loosely bound electron in ground state from an isolated gaseous atom is known as ionization energy. क्या मतलब हुआ इसका? हमने एक आइसोलेटेड गैसियस एटम लिया है, मान लीजिए हाइड्रोजन लिया है यहाँ पर, ठीक है, हाइड्रोजन ले लीजिए, चलिए आप ले लीजिए सोडियम, ठीक है। अब ये सोडियम के केस में जो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर प्रेजेंट है, आपने गैसियस एटम लिया, आइसोलेटेड गैसियस एटम, यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है last, okay, outer most shell में प्रेजेंट है, जो कि लूजली बाउंड है, इसको आपको बाहर निकालने के लिए जो एनर्जी देनी पड़ेगी इसे, आप इसे कुछ एनर्जी देंगे जिससे क्या होगा, ये एनर्जी है, ओके, ये एनर्जी आप इसे दे रहे हैं तो क्या हो रहा है, ये इलेक्ट्रॉन जो है ये बाहर निकल रहा है। इस एनर्जी को हम क्या कहते हैं, आयनाइजेशन एनर्जी। तो आयनाइजेशन एनर्जी हमेशा ही एंडोथर्मिक होती है, मतलब इस प्रोसेस में हमें हमेशा एनर्जी देनी ही देनी पड़ती है, तभी इलेक्ट्रॉन को हम बाहर निकाल सकते हैं। इसको कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ये है जो एम है गैसियस एटम में, इसको हमने कुछ एनर्जी दी तो क्या हुआ, एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकला और ये किसमें बदल गया, एम प्लस गैसियस में, वो इलेक्ट्रॉन बाहर निकला। अभी हमने फिर एम प्लस को कैटायन बन गया था, इसको एनर्जी दी तो क्या हुआ, एक और इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा और ये एम प्लस टू में चेंज हो जाएगा। तो इसको हम क्या कहेंगे, फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी कहेंगे। इसे क्या कहेंगे हम, इसे कहेंगे सेकेंड आयनाइजेशन एनर्जी। तो एक बात आपको हमेशा ध्यान देनी है ये कि जो ई वन होती है वो सबसे कम होती है, ई टू उससे ज़्यादा होती है और ई थ्री उससे ज़्यादा होती है। हमेशा फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी सबसे कम होती है, सेकंड उससे ज़्यादा होगी, थर्ड उससे ज़्यादा होगी। ओके, अभी हम देखते हैं periodic trends in ionization energy. कौन कौन से फैक्टर्स होते हैं जो कि आयनाइजेशन एनर्जी को अफेक्ट करते हैं, सबसे पहले ये देखिए और फिर ट्रेंड्स देखते हैं। तो आयनाइजेशन एनर्जी जो है सबसे ज़्यादा पहली बात डिपेंड करती है जेड इफेक्टिव पर, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है जेड इफेक्टिव के। जितना ज़्यादा न्यूक्लियर चार्ज होगा उतनी ज़्यादा आयनाइजेशन एनर्जी होगी, क्योंकि जितना ज़्यादा अट्रैक्टिव फोर्स होगा उतनी ज़्यादा मेहनत हमें करनी पड़ेगी एक इलेक्ट्रॉन को उस अट्रैक्टिव फोर्स से बाहर निकालने के लिए, मतलब हमें उतनी ज़्यादा एनर्जी उसे प्रोवाइड करनी पड़ेगी। तो जेड इफेक्टिव किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, जितना ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज होगा उतनी ज़्यादा आयनाइजेशन एनर्जी होगी और जितना कम निगेटिव चार्ज होगा उतनी ज़्यादा आयनाइजेशन एनर्जी होगी। ओके, सिमिलरली आयनाइजेशन एनर्जी किस पर डिपेंड कर रही है, साइज। साइज जितना ज़्यादा होगा आयनाइजेशन एनर्जी उतनी ही कम होगी। जितना बड़ा साइज होगा क्या होगा, इलेक्ट्रॉन उतना ही दूर हो जाएगा। ये रहा न्यूक्लियस, यहाँ से ये इलेक्ट्रॉन कितनी दूर है, बहुत ज़्यादा, तो इसको निकालने के लिए हमें कम एनर्जी देनी पड़ेगी। अगर इलेक्ट्रॉन यहाँ प्रेजेंट है तो हमें एनर्जी ज़्यादा लगानी पड़ेगी। तो आयनाइजेशन एनर्जी साइज के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तीसरी बात, penetrating power of the subshells और screening effect, जो कि मैंने बताया था कि एस की पेनिट्रेटिंग पावर सबसे ज़्यादा होती है, फिर पी की होती है, फिर डी की होती है और एफ की होती है। तो पेनिट्रेटिंग पावर जब सबसे ज़्यादा है, मतलब इसमें जो इलेक्ट्रॉन एस ऑर्बिटल में अगर कोई इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है तो उसको हमें बाहर निकालने के लिए ज़्यादा जोर लगाना पड़ेगा, ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी बजाय उसके जो पी ब्लॉक में प्रेजेंट है। ओके, तो पी ग्रुप के जो पी ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको इजीली निकाला जा सकता है as compare to S orbital के इलेक्ट्रॉन्स। तो आयनाइजेशन एनर्जी एस के लिए सबसे ज़्यादा होगी, फिर पी ऑर्बिटल में प्रेजेंट इलेक्ट्रॉन्स के लिए होगी, फिर डी के लिए और फिर एफ के लिए। अभी इसका कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। मानिए देखिए, आपने लिया बेरिलियम और लिया बोरोन। ओके, यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, one S two, two S two. यहाँ पर कितने, one S two, two S two, two P one. अभी एक इलेक्ट्रॉन को आपको कहाँ से निकालना है, पी ऑर्बिटल से। यहाँ पर किससे निकालना है, एस। एस में इलेक्ट्रॉन स्ट्रांगली बॉन्डेड है, तो जो फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी है वो बेरिलियम के लिए ज़्यादा होगी इसके कंपैरिजन में। मतलब जो आयनाइजेशन एनर्जी है वो फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी बी की ज़्यादा होगी एज कंपेयर टू बोरोन। लेकिन अभी आपने एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया तो कॉन्फ़िगरेशन क्या बचेगा, one S two, two S one, और यहाँ पर क्या बचेगा, one S two, two S two. अब आप देखिए ये रहा बोरोन और ये रहा बेरिलियम। अब किसको एनर्जी ज़्यादा लगेगी, अब उल्टा केस हो जाएगा, यहाँ पर से इलेक्ट्रॉन निकालना आसान हो जाएगा एज कंपेयर टू दिस, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन लूजली बाउंडेड है एस ऑर्बिटल में एज कंपेयर टू दिस। तो जो सेकेंड आयनाइजेशन एनर्जी है वो बेरिलियम के लिए कम होगी और बोरोन के लिए ज़्यादा होगी। अभी चौथा फैक्टर जो आता है वो क्या है, स्टेबिलिटी ऑफ हाफ फिल्ड और फुल फिल्ड शेल। ये आपको पता है कि जब भी किसी भी ऑर्बिटल में हाफ फिल्ड होता है या कंप्लीटली फिल्ड होता है, मान लीजिए ये पी शेल है नाइट्रोजन के केस में आपने लिया, यहाँ पर तीन इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं। ओके, ये पी ऑर्बिटल में, ओके। तो क्या होगा, ये हाफ फिल्ड शेल है, इसकी स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है एज कंपेयर टू ऑक्सीजन के। ऑक्सीजन के केस में कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होंगे यहाँ पर, ये देखिए चार इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं पी ऑर्बिटल में, ओके। तो यहाँ पर जो ये इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है इनकी स्टेबिलिटी कम है एज कंपेयर टू दिस, तो यहाँ पर से इलेक्ट्रॉन निकालना आसान है इसकी तुलना में। तो इसके लिए फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी जो होगी वो नाइट्रोजन के लिए ज़्यादा होगी एज कंपेयर टू ऑक्सीजन। लेकिन अगर हम सेकेंड आयनाइजेशन एनर्जी की बात करें, अगर सेकेंड की बात करें तो क्या होता है, यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन रह जाएंगे, यहाँ पर रह जाएंगे दो इलेक्ट्रॉन, ओके, ये नाइट्रोजन के केस में। लेकिन अगर आप ऑक्सीजन का केस देखेंगे तो ऑक्सीजन में कितने इलेक्ट्रॉन रह जाएंगे, यहाँ पर रह जाएंगे तीन। अब ये क्या है, यहाँ फील्ड शेल है, तो यानी कि अब रिवर्स हो जाएगा ऑर्डर, ऑक्सीजन के केस में ज़्यादा होगी second ionization energy as compare to nitrogen, okay. चीज़ें क्लियर है। अब देखते हैं हम general trends in ionization energy, okay. तो देखिए general trends for the ionization energy क्या है, जब भी आप किसी भी पीरियड में लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं तो आयनाइजेशन एनर्जी इंक्रीज हो रही है। इंक्रीज क्यों हो रही है, क्योंकि जेड इफेक्टिव जो है वो बढ़ रहा है, नंबर ऑफ शेल्स बराबर है लेकिन जेड इफेक्टिव बढ़ रहा है, तो जो इलेक्ट्रॉन्स हैं जो अट्रैक्टिव फोर्स महसूस कर रहे हैं वो बढ़ती जा रही है, इसलिए उनको इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ज़्यादा जोर लगाना पड़ेगा, मतलब ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी, तो आयनाइजेशन एनर्जी इंक्रीज होगी। लेकिन यहाँ पर कुछ केसेज हैं जो कि डिफर कर रहे हैं, आपको उनको बेसिकली ध्यान रखना पड़ेगा। देखिए नोबल गैस के लिए सबसे ज़्यादा होगी, फिर फ्लोरीन के लिए होगी, लेकिन ऑक्सीजन की कम होगी नाइट्रोजन की तुलना में। क्यों, अभी मैंने आपको बताया था, आपने देखा था नाइट्रोजन का हाफ फिल्ड शेल है, तो इसके लिए ज़्यादा होगी एज कंपेयर टू दिस. अभी सेम कंडीशन यहाँ पर हो रही है, बी के लिए ज़्यादा है जो कि मैंने अभी आपको बताया था, क्योंकि इलेक्ट्रॉन यहाँ किस में प्रेजेंट है, एस में प्रेजेंट है, और यहाँ पर पी में प्रेजेंट है, तो इसकी एनर्जी कम हो गई। तो ये वाला आपको ध्यान रखना है, ये इंपॉर्टेंट है काफ़ी, ठीक है। इसी तरीके से आप किसी भी ग्रुप में नीचे की तरफ जाते हैं तो आयनाइजेशन एनर्जी डिक्रीज होती है। क्यों, क्योंकि नंबर ऑफ शेल्स बढ़ता जा रहा है, डिस्टेंस जो है इलेक्ट्रॉन का बढ़ रहा है, जेड इफेक्टिव घट रहा है, इसलिए इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर लूजली बाउंड है, उन्हें आसानी से बाहर निकाला जा सकता है, ठीक है। तो आयनाइजेशन एनर्जी जैसे जैसे आप नीचे जाएंगे घटती जाएगी। तो सेम केस हो रहा है, एल आई से कम एन ए की है, इससे कम के की, फिर आर बी की और फिर सी एस की है। लेकिन कुछ एक्सेप्शंस भी आपको देखने को मिलते हैं, वो आप जरा देख लीजिए ध्यान से। जैसा कि मैंने एक आपको दिया हुआ है यहाँ पर, आप देखेंगे, ये देखिए बोरोन से एल्यूमिनियम की कम है, लेकिन यहाँ पर जी ए की ज़्यादा है, और फिर I N की है, फिर टी एल की है। क्यों हो रहा है ऐसा, गैलियम के केस में ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि ये ट्रांजिशन कॉन्ट्रैक्शन की वजह से होता है। ट्रांजिशन मेटल्स में डी ऑर्बिटल प्रेजेंट है, यहाँ पर स्लाइटली कॉन्ट्रैक्शन होता है, जिसकी वजह से इसकी आयनाइजेशन एनर्जी एल्यूमिनियम की तुलना में ज़्यादा होती है। तो ये बात आपको नोटिस करनी है। अब देखते हैं एप्लीकेशंस ऑफ आयनाइजेशन एनर्जी।
ओके, अब देखते हैं applications of the ionization energy. काफ़ी सारे एप्लीकेशंस है आयनाइजेशन एनर्जी का इफेक्ट कहाँ कहाँ पड़ता है। पहली बात है मेटेलिक कैरेक्टर। आयनाइजेशन एनर्जी जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है मेटेलिक कैरेक्टर के। जितनी ज़्यादा आयनाइजेशन एनर्जी होगी मेटेलिक कैरेक्टर उतना कम होगा, और आयनाइजेशन एनर्जी जितनी कम होगी मेटेलिक कैरेक्टर उतना ज़्यादा होगा। यानी कि जब हम किसी भी पीरियड में लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो क्या हो रहा है, मेटेलिक कैरेक्टर डिक्रीज हो रहा है और नॉन मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ रहा है। यानी आपने जो इस तरफ एलिमेंट्स देखे थे इस पीरियड में, जब आप इधर की तरफ थे तो यहाँ पर क्या एलिमेंट्स थे, ऐसे सोडियम प्रेजेंट था या मैग्नीशियम प्रेजेंट था। यहाँ पर क्या प्रेजेंट थे, क्लोरीन प्रेजेंट था। ओके, तो ये इन केसेस में ऑक्सीजन प्रेजेंट था। तो जैसे जैसे आप इस साइड बढ़ते हैं तो क्या होता है, नॉन मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ता है। यहाँ नॉन मेटल्स प्रेजेंट है और यहाँ पर मेटल्स प्रेजेंट है। ओके, सिमिलरली आप जब किसी भी ग्रुप में नीचे की तरफ बढ़ते हैं तो मेटेलिक कैरेक्टर इंक्रीज करता है। ओके, ये तो हो गई इसकी बात। अब दूसरा पॉइंट है रिएक्टिविटी। रिएक्टिविटी भी आयनाइजेशन एनर्जी के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। जितना ज़्यादा आयनाइजेशन एनर्जी होगी रिएक्टिविटी उतनी ही कम होगी। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स जल्दी बाहर निकलेंगे नहीं तो रिएक्टिविटी कम हो जाएगी। तो जब भी आप एक पीरियड में लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो रिएक्टिविटी घटती है, और जब भी आप किसी ग्रुप में नीचे की तरफ बढ़ते हैं तो रिएक्टिविटी इंक्रीज होती है। अब तीसरा पॉइंट आता है oxidation state. If the difference between two successive ionization energy of an element is greater than or equal to 16 eV, then the lower oxidation state is more stable. इससे हम ऑक्सीडेशन स्टेट का पता लगा सकते हैं कि कौन सी स्टेट ज़्यादा स्टेबल है और कौन सी कम स्टेबल है। अगर दो सक्सेसिव स्टेट के बीच में 16 ईवी का या इससे ज़्यादा का डिफरेंस है तो मतलब लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा स्टेबल होती है। जैसे कि आप एल्यूमिनियम के केस में ही देख लीजिए, एल्यूमिनियम गैस है, इसको जब आप एल प्लस में चेंज कर रहे हैं, ये इसकी क्या हुई, फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी हुई। इसके बाद आपने इससे एक और इलेक्ट्रॉन निकाला तो क्या बना, ए एल प्लस टू बना, प्लस इलेक्ट्रॉन निकला। ओके, फिर आपने इससे एक और इलेक्ट्रॉन निकाला, अभी आपने इससे एक और इलेक्ट्रॉन निकाला, ठीक है। लेकिन जो ये डिफरेंस होगा यहाँ पर, इसको आप ए एल प्लस थ्री से ए एल प्लस फोर बनाना चाहेंगे, ये जो डिफरेंस होगा आयनाइजेशन एनर्जी में, आयनाइजेशन एनर्जी हर स्टेट पर बढ़ रही है, यहाँ पर जो है इससे ज़्यादा ई टू के लिए है, इससे ज़्यादा ई थ्री के लिए है, लेकिन आप जो गौर करेंगे जो ई थ्री से ई फोर के बीच में है वो डिफरेंस सिक्सटीन ई वी से ज़्यादा होगा। मतलब जो ई थ्री स्टेट है, ये जो A L plus three oxidation state है, ये much more stable as compare to all others. ये जो है इसकी मोस्ट स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट होगी, क्योंकि यहाँ पर जो डिफरेंस है वो बहुत ज़्यादा है। जब आप इस इलेक्ट्रॉन को निकालने चलेंगे तो आपको इसके लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी जो सिक्सटीन ई वी से ज़्यादा होगी। इस तरीके से आप ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड आउट कर सकते हैं। Okay, now the next thing is the electron affinity or electron gain enthalpy. What is this? The amount of energy released when an electron is added to the valence shell of an isolated gaseous atom. That is called the electron affinity or electron gain enthalpy. Means एक एटम आपको दिया हुआ है, आइसोलेटेड एटम, यहाँ पर आप एक इलेक्ट्रॉन ऐड करना चाह रहे हैं, इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है ऑलरेडी यहाँ पर, इसमें आप एक इलेक्ट्रॉन ऐड करना चाहते हैं, इसके लिए क्या होगा, कुछ एनर्जी देनी पड़ेगी या कुछ एनर्जी निकलेगी। तो जो एक्चुअली होता क्या है, जो फर्स्ट इलेक्ट्रॉन आप ऐड करते हैं उसमें एनर्जी कुछ निकलती है इस प्रोसेस में। इस एनर्जी को हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी कहते हैं। तो जो फर्स्ट इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी होती है वो हमेशा ही निगेटिव होती है, मतलब जो फर्स्ट एनर्जी है वो एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, इस प्रोसेस में इलेक्ट्रॉन एनर्जी निकलती ही निकलती है। जैसे कि एक्स दिया है गैसियस एटम, इसने एक इलेक्ट्रॉन लिया तो इस प्रोसेस में ये किसमें बदल गया, एनायन में बदल गया, और इस प्रोसेस में कुछ एनर्जी यहाँ पर लिबरेट होगी, कुछ एनर्जी निकलेगी। इसलिए जो फर्स्ट इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी है वो हमेशा ही निगेटिव होती है, मतलब प्रोसेस एक्सोथर्मिक होता है। लेकिन सेकंड गेन एंथैल्पी हमेशा ही पॉजिटिव होती है। क्यों पॉजिटिव होती है? क्योंकि आपने एक इलेक्ट्रॉन तो ऑलरेडी ऐड कर दिया है, अभी आप दूसरा इलेक्ट्रॉन ऐड करने चलेंगे तो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के बीच में रिपल्सन होगा, इसलिए आपको कुछ एनर्जी बाहर से प्रोवाइड करनी ही पड़ेगी, तभी ये प्रोसेस हो पाएगा। इसलिए सेकंड इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी हमेशा ही पॉजिटिव होती है, यानी ये प्रोसेस एंडोथर्मिक होता है। ओके, अब देखते हैं factors affecting the electron affinity. सबसे पहला जो फैक्टर है वो क्या है, electron affinity इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है चार्ज के। जितना ज़्यादा एटॉमिक साइज होगा electron affinity उतनी ही कम होगी। दूसरा पॉइंट जो है वो electron affinity जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है जेड इफेक्टिव के, मतलब जितना ज़्यादा जेड इफेक्टिव होगा इलेक्ट्रॉन को पॉजिटिव चार्ज बढ़ रहा है, जेड इफेक्टिव बढ़ रहा है, मतलब क्या है, अट्रैक्टिव पावर बढ़ रही है, इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करने की पावर बढ़ रही है, तो जो electron affinity है वो भी बढ़ेगी। इट मीन्स पॉजिटिव चार्ज आप बढ़ाएंगे तो electron affinity बढ़ेगी, निगेटिव चार्ज आप बढ़ाएंगे तो electron affinity कम होगी, क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स के बीच में रिपल्सन होगा, ठीक है ना। इसी तरीके से एक और इंपॉर्टेंट फैक्टर है stability of completely filled and half filled shell. अगर आपको एक हाफ फिल्ड शेल दिया है या कम्प्लीटली फिल्ड शेल दिया है तो उसमें, उस केस में क्या होगा, ऐसे शेल्स जो होते हैं वो हाईली स्टेबल होते हैं। एक शेल आपको दिया हुआ है, ये हाफ फिल्ड है, तो इसकी स्टेबिलिटी कहीं ज़्यादा है। अगर आप इसमें एक इलेक्ट्रॉन ऐड करना चाह रहे हैं तो क्या होगा, ये ऐड नहीं होना चाहेगा। इसलिए इस केस में जनरली जो है आपको एनर्जी बाहर से प्रोवाइड करनी पड़ती है, और अगर निकलती भी है तो बहुत थोड़ी एनर्जी निकलती है। इसलिए इस केस में जो electron affinity है या तो जीरो होती है या फिर बहुत ही कम होती है। ओके, अब चलिए देखते हैं general trends क्या है यहाँ पर electron affinity को लेकर। जो हम लेफ्ट से राइट की तरफ जाते हैं किसी भी पीरियड में तो electron affinity इंक्रीज होती है। क्यों इंक्रीज होती है? क्योंकि जेड इफेक्टिव बढ़ रहा है। जब जेड इफेक्टिव बढ़ रहा है तो क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन्स के प्रति अट्रैक्शन बढ़ेगा। और आप किसी भी ग्रुप में, जब आप किसी भी ग्रुप में टॉप से बॉटम की तरफ जाते हैं तो क्या होता है, electron affinity जो है वो डिक्रीज होती है। अभी सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है वो क्या है आपको याद रखने की, कि electron affinity जो है पूरे ही periodic table में सबसे ज़्यादा किसके लिए होती है, क्लोरीन के लिए होती है। मतलब फ्लोरीन ऊपर प्रेजेंट है, फिर क्लोरीन है, फिर ब्रोमीन है, लेकिन फ्लोरीन के केस में electron affinity ज़्यादा नहीं है। ज़्यादा किसकी है, क्लोरीन की ज़्यादा है। ऐसा क्यों होता है, क्योंकि जो फ्लोरीन है इसका साइज बहुत छोटा है, फ्लोरीन का साइज बहुत छोटा है। जब आप यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स को ऐड करना चाहेंगे तो क्या होगा, यहाँ इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन्स के बीच में रिपल्सन क्रिएट होगा, इसलिए ये इतने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स को अपने चारों ओर एकोमोडेट नहीं कर सकता है, इसलिए इसकी electron affinity कम होती है as compare to chlorine. Chlorine की electron affinity सबसे ज़्यादा होती है। तो आप एक चीज़ इंपॉर्टेंट नोटिस करनी है आपको कि थर्ड पीरियड के लिए जो है electron affinity ज़्यादा होती है as compare to second period. Okay, एक ऑर्डर आप यहाँ पर देख लीजिए, इन सेकेंड ऑर्डर ये जो electron affinity का ऑर्डर है, एन ई का सबसे कम है, देखिए फ्लोरीन का सबसे ज़्यादा है। अगर आप सेकेंड पीरियड में देख रहे हैं, यहाँ पर क्या आता है, नियॉन आता है, इसके बाद क्या आता है, नियॉन आता है। ये क्या है, नोबल गैस है। और मैंने आपको बताया था नोबल गैसेस के लिए electron affinity zero होगी या बहुत कम होगी। क्यों? क्योंकि इनका जो शेल है वो इसमें आठ इलेक्ट्रॉन्स ऑलरेडी प्रेजेंट हैं। ओके, यहाँ पर ऑलरेडी आठ इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, तो अब ये और इलेक्ट्रॉन्स को ऐड करना नहीं चाहेंगे, इसलिए इसकी electron affinity सबसे कम है। तो इसे आप उठा के यहाँ रख दीजिए, फ्लोरीन से स्टार्ट करिए, फिर ऑक्सीजन लिखिए, और देखिए नाइट्रोजन की भी कम हो गई। क्यों कम हुई? क्योंकि ये भी हाफ फिल्ड शेल है। तो ये जो ऑर्डर है ये आपको यहाँ पर याद रखना पड़ेगा, यहाँ पर किस किस की कम होती जा रही है। ये देखिए ये ये भी यहाँ पर टू एस टू है, ये भी एक कंप्लीट हाफ फिल्ड या कम्प्लीटली फिल्ड शेल क्या कहते हैं हम, टू एस टू, दो इलेक्ट्रॉन्स ऑलरेडी भरे हुए हैं एस ऑर्बिटल में, तो इसलिए इसकी भी यहाँ पर electron affinity कम है। तो ये वाला ऑर्डर आपको याद रखना पड़ेगा। अभी देखिए आप थर्ड पीरियड में, सॉरी ये रॉन्ग है, आपको इसको किस तरीके से लिखना है, सी एल के लिए ज़्यादा होगी, फिर फ्लोरीन के लिए होगी, फिर ब्रोमीन के लिए होगी, और फिर उसके बाद आयोडीन के लिए होगी। ओके, ये ऑर्डर होगा। सिमिलरली यहाँ पर भी ऑर्डर क्या होगा, सल्फर के लिए ज़्यादा होगी, फिर ऑक्सीजन के लिए होगी, फिर फॉस्फोरस के लिए होगी, और फिर नाइट्रोजन के लिए होगी। तो ये वाले ऑर्डर्स आपको याद रखने हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी जो लास्ट टॉपिक है, लास्ट प्रॉपर्टी है वो क्या है, electronegativity. Electronegativity क्या होती है? The tendency of a covalently bonded atom to attract shared pair of electron toward itself is called electronegativity. अब electronegativity में और electron affinity में अंतर क्या है? Electron affinity मतलब यहाँ पर एक आइसोलेटेड एटम हमें दिया हुआ है, उसके चारों ओर यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, हम इसमें इलेक्ट्रॉन ऐड कर रहे हैं, एक इलेक्ट्रॉन हम बाहर से यहाँ पर इंजर्ट कर रहे हैं, इसमें जो एनर्जी निकल रही है उसे हम क्या कह रहे हैं, electron affinity कह रहे हैं। लेकिन electronegativity क्या है, एक ऐसे मॉलिक्यूल प्रेजेंट है। यहाँ पर जो इसका ये शेयर पेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, ये जो इसका इलेक्ट्रॉन इसको क्लोरीन की तरफ अट्रैक्ट करने की जो पावर है, इसे हम क्या कहते हैं, इसकी electronegativity कहते हैं। मतलब जो बॉन्डिंग पेयर के इलेक्ट्रॉन्स हैं वो क्लोरीन की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं। इस अट्रैक्टिंग पावर को, इसकी टेंडेंसी को, जो इसकी ये आदत है क्लोरीन की, इसको हम क्या कहते हैं, इसकी electronegativity कहते हैं। और एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ ध्यान देने की है कि फ्लोरीन जो है वो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है। पूरी periodic table में सबसे इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स कौन सा है, फ्लोरीन है। और एक्चुअली में electronegativity जो है वो कुछ स्केल्स पर नापी जाती है, जैसे कि पॉलिंग स्केल या मुलिकन स्केल। तो पॉलिंग स्केल पर फ्लोरीन की electronegativity कितनी पाई गई है, 4.0, जो कि पूरी periodic table में सबसे ज़्यादा है। अब हम देखते हैं फैक्टर्स अफेक्टिंग द electronegativity. सबसे पहला फैक्टर क्या है, electronegativity जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है साइज के। जितना छोटा साइज होगा उतनी ज़्यादा electronegativity होगी, जितना बड़ा साइज होगा उतनी ही कम electronegativity होगी। ओके, जैसे कि आपने अभी देखा फ्लोरीन की सबसे ज़्यादा है, फिर क्लोरीन की है, फिर ब्रोमीन की है और फिर आयोडीन की है। ये हो गया electronegativity का ऑर्डर। ओके, इसी तरीके से electronegativity जो है वो जेड इफेक्टिव के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। जितना ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज होगा उतनी इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करने की पावर ज़्यादा होगी। ओके, और जितना नेगेटिव चार्ज ज़्यादा होगा उतनी ही electronegativity कम होगी। देखिए इसको कुछ एग्जांपल्स की मदद से देखते हैं। मान लीजिए आपने लिया M N plus two, M N plus four, same example मैं ले रही हूँ जिससे आप इसे इजीली कंसीडर कर सकें। तो यहाँ पर electronegativity सबसे ज़्यादा किसके लिए होगी, देखिए यहाँ पर सबसे ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज है, सबसे ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज है तो ये इलेक्ट्रॉन्स को सबसे ज़्यादा लेना चाहेगा, फिर ये लेना चाहेगा, और यहाँ पर सबसे कम है तो इसकी सबसे कम होगी। अगर आप मैंगनीज लें तो इसकी और कम हो जाएगी। ठीक है, इसी तरीके से आपको एक electronegativity का ऑर्डर दिया जाता है, ओ माइनस माइनस दिया है, ओ माइनस दिया है, ओ दिया है, ओ प्लस दिया है और ओ प्लस टू दिया है। तो सबसे ज़्यादा electronegativity किसके लिए होगी, इसके लिए होगी, फिर इसके लिए होगी, फिर इसके लिए होगी, फिर इसके लिए होगी। ओके, अगर हमको यहाँ पर इसी तरीके से आपको अगर रेडियस का ऑर्डर दे दिया है तो रेडियस यहाँ पर सबसे ज़्यादा किसकी होगी, इसकी होगी। ठीक है, फिर इसकी होगी, फिर इसकी होगी, फिर इसकी होगी। ये किसका ऑर्डर होगा, रेडियस का। और ये किसका ऑर्डर दिया है मैंने, electronegativity का। तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो तो आप इजीली ये ऑर्डर निकाल सकते हैं। अब तीसरा फैक्टर जो आता है वो क्या है, एस कैरेक्टर। जितना ज़्यादा परसेंटेज एस कैरेक्टर होगा electronegativity उतनी ज़्यादा होगी। इसको आप इससे समझ सकते हैं कि मान लीजिए आपके पास एक एस पी हाइब्रिड ऑर्बिटल है, एक एस पी टू ऑर्बिटल है और एक एस पी थ्री है। तो यहाँ पर एस कैरेक्टर सबसे ज़्यादा है तो इस केस में electronegativity सबसे ज़्यादा होगी, फिर इसके केस में होगी और फिर इसके केस में होगी। ओके, अगर आपको यहाँ पर दिया है एस पी वाला कौन सा है, तो यहाँ पर क्या होगी, electronegativity इसकी सबसे ज़्यादा होगी। आपको ये दिया है C H two double bond C H two, इसमें इससे कम होगी, और यहाँ पर आपको दिया है सी एच फोर, तो इसकी सबसे कम होगी। ओके, क्लियर है। अभी यहाँ पर general trends देख लेते हैं। इसके जनरल ट्रेंड क्या है, अगर आप किसी भी पीरियड में लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो electronegativity बढ़ती है, और आपने देखा है हेलोजेंस के केस में सबसे ज़्यादा electronegativity होती है और एल्कलाई मेटल्स के केस में सबसे कम होती है। ओके, इसी तरीके से आप किसी भी ग्रुप में नीचे की तरफ बढ़ते हैं तो electronegativity कम होती है। तो यहाँ पर आप जब ग्रुप में नीचे की तरफ बढ़ते हैं, यहाँ पर देखते हैं लिथियम प्लस है और सबसे नीचे क्या है, सीजियम प्लस है, तो इसके केस में सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव ये होगा। ओके, और सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन होता है यहाँ पर, एफ माइनस। ओके, अब आते हैं हम एप्लीकेशन ऑफ electronegativity पे। सबसे पहला एप्लीकेशन है मेटेलिक कैरेक्टर। जितनी ज़्यादा electronegativity होगी, electronegativity जितनी ज़्यादा होगी, नॉन मेटेलिक कैरेक्टर उतना ज़्यादा होगा, मतलब मेटेलिक कैरेक्टर उतना ही कम होता जाएगा। ओके, दूसरी चीज़ आती है बॉन्ड एनर्जी। बॉन्ड एनर्जी जो होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है डिफरेंस इन द electronegativity. जैसे कि आप ले रहे हैं अगर H F, S C L, H B R और एच आई, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर electronegativity में डिफरेंस सबसे ज़्यादा किसके केस में है, एच एफ के केस में, तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा बॉन्ड एनर्जी होगी, फिर इसकी होगी, फिर इसकी होगी, तो सबसे ज़्यादा बॉन्ड एनर्जी किसकी है, एच एफ की, और सबसे कम किसकी है, एच आई की। अब आता है नेचर ऑफ ऑक्साइड्स। तो देखिए जब आप पीरियड में लेफ्ट टू राइट बढ़ते हैं तो एसिडिक कैरेक्टर इंक्रीज होता है, और जब भी आप किसी ग्रुप में नीचे की तरफ बढ़ते हैं तो बेसिक कैरेक्टर इंक्रीज होता है। तो इससे आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने कुछ दिया हुआ है, ये देखिए जो आपके इस पीरियड में आप लेफ्ट टू राइट बढ़ रहे हैं तो यहाँ पर देखिए ये जो होते हैं इसके ऑक्साइड्स एसिडिक होते हैं नेचर में, यहाँ पर इनके ऑक्साइड्स कैसे होंगे, बेसिक होंगे नेचर में, और जो ये मिडिल पोर्शन है ये एम्फोटेरिक होंगे, मतलब ये एसिड और बेस बोथ दोनों तरीके से बिहेव कर सकते हैं। ओके, तो चीज़ें क्लियर है यहाँ तक। तो ये सारा था क्या periodic trends में जो कुछ भी इंपॉर्टेंट था सारा कुछ मैंने आपको बता दिया है। अगर आप इस सबको अच्छे से रिवाइज कर लेते हैं तो आप पूरे क्वेश्चंस ईजीली लगा सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ कमेंट करना मत भूलिएगा और लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.